Hello everyone, welcome to the another class of revision with me, your paper number 2 part B, BCR. Okay, आज हम देखने वाले हैं कि ईमेल कैसे लिखा जाता है। ओके, सो ईमेल लिखने के लिए सबसे पहले तो ईमेल कहाँ यूज होता है वो समझना पड़ेगा। तो कंपनीज में लेटर राइटिंग नहीं होता, ठीक है, और आजकल की कंपनीज में मेजॉरिटी जो कम्युनिकेशन रहता है वो कैसे होता है, it happens only through emails. Okay, like अगर तुमको एक छोटी से छोटी भी बात करनी है तो वो कैसे होगा, ईमेल के ही थ्रू होगा। And all thanks to the lockdown, okay, because in lockdown पूरे दिन अगर आप फोन पे ही बात करते रहोगे तो मतलब हर कोई सेम टाइम पे बिजी, मतलब सेम टाइम पे फ्री भी नहीं होता है, ऑब्वियसली बिजी ही रहता है। सो ईमेल जो है ना, इसका एक फॉर्मेट होता है, ठीक है। अभी एज सच तो जब तुम ईमेल अपना लॉगिन करोगे तो तुमको ये फॉर्मेट बनाने की जरूरत नहीं है, जो बेसिक बेसिक चीज रहती है थोड़ी बहुत रेडीमेड रहती है, बट यहाँ पर हम सीखेंगे कि एक्चुअल फॉर्मेट क्या है, ठीक है। वो तुम्हारे ऑफिस में, मतलब विद इन द ऑफिस हो या तुम्हारे क्लाइंट्स के साथ बात करना हो, so it will happen only and only through email. कोई भी फाइल भी अगर भेजना है, कोई डॉक्यूमेंट भेजना है, तो हर जगह पर हमें ईमेल बहुत काम आता है, ठीक है। अब देखो, format of email is very simple, okay. सबसे पहले हम क्या करते हैं, ऑब्वियसली ये जो है ना फ्रॉम, फ्रॉम मतलब हम जो हम लोग भेज रहे हैं, ओके, सेंडर्स ईमेल एड्रेस, ये एज सच हम लिखते नहीं है, ठीक है। जब हम एक्चुअली ईमेल, अ, बनाते हैं लैपटॉप पे या फोन में तो we do not write this thing, okay, but because this is in the format we will use it. फिर टू, टू मतलब जिसको हम भेज रहे हैं, okay, the receivers email ID, उसका ईमेल आईडी लिखा। अब एक चीज होती है जिसको बोलते हैं CC and BCC. What is CC? CC is carbon copy. As it is ये ईमेल जो मैं एक सेंडर को एक रिसीवर को भेज रहा हूँ, वही सेम ईमेल मैं किसी और को भी भेज सकता हूँ, ओके। सो कार्बन कॉपी मतलब एज इट इज, ओके, जैसा है पूरा का पूरा मुझे भेजना है, ओके। और एक होता है बीसीसी। बीसीसी मतलब ब्लैंक कार्बन कॉपी। अब इसमें कैसा होता है ना, जिसका भी ईमेल आईडी बीसीसी में रहता है ना, उसका ईमेल आईडी पता नहीं चलता, मतलब it is like hidden, okay, the recipient's email ID is hidden over here in BCC, okay. So now subject, next is what, subject के क्यों लिख रहे हो, जैसे लेटर में भी हम सब्जेक्ट लिखते हैं ऑब्वियसली, ओके। सो वैसे ही सब्जेक्ट हम लिखेंगे कि why are we writing this particular email, okay. Subject should be in one line, maximum two lines, okay, but don't write the entire email in your subject, okay. उसके बाद सैल्यूटेशन, ठीक है, <coughs> जिसको भी हम एड्रेस कर रहे हैं या जिसको भी हम ईमेल लिख रहे हैं उसका नाम लिखना है, ठीक है। जनरली कंपनीज में obviously you will write respected sir, okay, और एल्स अगर तुम अपने किसी फ्रेंड को लिख रहे हो या किसी कॉलीग को लिख रहे हो तो उसका डियर के बाद उसका नाम।
उसके बाद मेन बॉडी। अब देखो मेन बॉडी में ना हमेशा याद रखना ईमेल हम तीन पैराग्राफ्स में लिखेंगे, ठीक है। जो स्टार्टिंग का या ओपनिंग पैराग्राफ रहेगा ना उसमें जो मुद्दे की बात होती है, मतलब क्यों तुम ये ईमेल लिख रहे हो, इन शॉर्ट ऐसे बोल सकते हैं कि तुम जो सब्जेक्ट में तुमने लिखा है ना उसी को, मतलब you are explaining the purpose of writing this email, okay, वो तुम फर्स्ट पैराग्राफ में लिखोगे। उसके बाद नेक्स्ट जो होता है सेकेंड पैराग्राफ, उसमें तुम सारे डिटेल्स लिखोगे, ठीक है, जो भी मैटर है उस पर्टिकुलर मैटर की मेन इंफॉर्मेशन, मैटर की मेन इंफॉर्मेशन तुम कहाँ लिखोगे, second paragraph. And lastly will be your conclusion, okay, या क्लोजिंग, ओके, या जैसे फॉर एग्जांपल तुमने अगर अपने मैनेजर को लिखा तो तुम क्लोजिंग में लिख सकते हो, या please sir please give the approval for the same as soon as possible, या अगर तुमने किसी कस्टमर को लिखा है कि भाई मेरा पेमेंट दे दो, ठीक है, so you will, uh, say that please, uh, resolve और please clear your payment as soon as possible, okay. So ये होता है तुम्हारा क्लोजिंग, ओके। और अगर कई बार जैसे जब तुम अपना जॉब के लिए ईमेल डालते हो तो नीचे तुम अटैचमेंट में अपना क्या लगाते हो, सीवी, रेज्यूमे, जो हम लोग ने ऑलरेडी सीख लिया है, ओके। सो अटैचमेंट में कोई भी document, be it your resume, be it any bill, okay, वो सारी चीजें तुम अपना लास्ट अटैचमेंट में लगाते हो। And obviously your signature line, obviously मतलब सिग्नेचर लाइन में क्या होएगा, तुम्हारा नाम होएगा, तुम्हारा पोजीशन या जो कुछ भी है, अगर कंपनी से लिख रहे हो तो तुम्हारा पोजीशन। सो जो सेंडर है उसका सिग्नेचर आएगा यहाँ पर। Is it clear? So this is the format of your email. You just need to pay attention to the format. सबसे पहले फ्रॉम, फिर टू, उसके बाद तुम्हारा सीसी, उसके बाद बीसीसी। एग्जाम में ना सीसी बीसीसी अगर नहीं दिया है ना तो तुम क्या कर सकते हो, सीसी स्लैश बीसीसी लिखकर तुम उसे ब्लैंक छोड़ देना, ठीक है। उधर कुछ ना कुछ लिखना ऐसा जरूरी नहीं है, ओके, बिकॉज इंस्टीट्यूट तुमको ऐसे देगा नहीं स्पेसिफिकली, और अगर दे दिया तो लिखना। क्लियर हुआ? फिर सब्जेक्ट, सब्जेक्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ओके। फिर तुम्हारा salutation, main body, closing, attachments और सिग्नेचर। तो ये है तुम्हारा ईमेल का फॉर्मेट, ओके। जैसे तुम लेटर लिखते हो वैसा ही ईमेल होता है, there is no other change, it's just that the format is different, okay. So this is all about your email. You need not get, uh, you know, there's nothing to scare in email, because if you know the format, you just need to understand and follow the format. The format of email is very simple, however you need to go in the same sequence, okay. तो सीक्वेंस को बनाए रखना, ठीक है। देखो एक एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे यहाँ पर टू, टू में क्या लिखा है, Amit Suri, okay. CC BCC था नहीं तो ब्लैंक छोड़ दिया। सब्जेक्ट है कॉन्ग्रेचुलेशन ऑन योर प्रमोशन। हम ये ईमेल क्यों लिख रहे हैं, उसको कॉन्ग्रेचुलेट करने के लिए कि भाई तुम्हारा प्रमोशन हो गया।
देखो एकदम फॉर्मल, डियर भी नहीं लिखा, सीधा हाय अमित हो गया तुम्हारा सैल्यूटेशन। उसके बाद फर्स्ट पैराग्राफ में क्या होता है, क्यों तुम ये ईमेल लिख रहे हो। I just got to hear of your promotion to the post of senior manager, please accept my heartiest congratulations. Okay, तो ये हो गया तुम्हारा फर्स्ट पैराग्राफ। फिर सेकंड में तुम्हारा मेन बॉडी, कि उसके बारे में और तारीफ करने का, your hard work and dedication have been rewarded, you surely deserve the recognition, okay वगैरह वगैरह। उन्होंने मेन बॉडी जो था वो सेकंड पैराग्राफ में लिखा। And third is just a conclusion, we are surely looking forward to a party from you at the earliest convenience. Conclusion may be of one line और टू लाइन मैक्सिमम। एंड लास्ट में उसने क्या लिखा, रिगार्ड्स एंड उसका नाम और उसका डेजिग्नेशन। क्लियर हुआ? So this is all about your email. Okay, thank you so much, see you in the next class.